नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आज का खास दिव्य एस्ट्रो एक्सपेरिमेंट jyotish zara hat ke आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend. केले के नीचे की मिट्टी, बृहस्पति, मंगल, शुक्र, बुध, चार ग्रह। बृहस्पति, मंगल, बुध, बृहस्पति, मंगल, बुध, जी हाँ, ये तीन ग्रह ये हो गए। और चौथा कौन सा बोला है मैंने? अरे मिट्टी हो गया मंगल, केला हो गया बृहस्पति, बुध हो गया हरे रंग का, <laughs> और कौन सा बोला? तो ये सारे ग्रह आप अपने पॉजिटिव कर सकते हैं एक साथ। प्रयोग हम आपको बताएंगे समस्या बेसिस पे, आपकी प्रॉब्लम के बेस पर आप इस प्रयोग को कर सकते हैं घर पर अपने बैठे ही। केले का पौधा होना अनिवार्य है, अगर गमले में भी लगा है, आपके घर में है, तो आप उसके नीचे की थोड़ी सी मिट्टी लेकर के इस प्रयोग को कर सकते हैं, संपादित कर सकते हैं। केले के अंदर जल की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, अतः चंद्रमा का भी अंश इसके साथ जुड़ जाएगा। आप केले के जो परत हैं उसके छा उसके तने के खोलेंगे तो उसमें से पानी निकलता है। किशोरावस्था में हमने उस जल से होली बहुत खेला है रंग मिला करके। वो भी एक वक्त था जब हमारी शनि की दशा चल रही थी, तो बदमाशियों में भी कुछ न कुछ हम हाथ आजमाया करते थे। खैर, होली बहुत करीब है, अब बुद्धि के साथ होली उनके साथ खेलें जिनके साथ आप खेलना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा ध्यानपूर्वक। आपके किसी भी व्यवहार से सामने वाले को शारीरिक या मानसिक आघात ना पहुंचे, ध्यान दीजिएगा। आइए अब हम आपको वो प्रयोग बताते हैं, लेकिन उसका पहले लाभ हम आपको बता देते हैं। अगर आप इस प्रयोग को करेंगे तो आपको सबसे बड़ा फायदा कर्ज से मुक्ति के स्वरूप में मिलेगा। आपके ऊपर किसी भी तरह का लोन, चाहे प्राइवेट हो या सरकारी बैंक्स का, या सोना गिरवी रख के आपने कर्ज लिया हो, किसी भी रूप में अगर आप कर्ज लिए हैं तो उससे सहजता से मुक्ति की तरफ आप बढ़ेंगे। और कैसे बढ़ेंगे? आपकी आमदनी बढ़ेगी, आपके, आपका इनकम सोर्स बढ़ेगा तो आप बढ़ेंगे, क्योंकि तभी तो पैसा आएगा, तभी आप कर्जा से मुक्ति पाएंगे। तो आइए हम आपको बहुत दिव्य प्रयोग बताते हैं केले के पौधे के नीचे की मिट्टी से। तो बृहस्पति, मंगल, बुध और चंद्रमा, इन चार विशेष ग्रहों का सामीप्य और सकारात्मक फल 100% आपको मिलने जा रहा है। प्रयोग क्या है? केले के पौधे के नीचे की मिट्टी ले लीजिए और एक कटोरी में रख लीजिए।
इसके बाद अभी बाकी बता देंगे कब करना है, कितनी बार करना है, वो सब बता देंगे हम, पहले सुन लीजिए। केले के पौधे के नीचे की मिट्टी एक कटोरी में रखकर गुलाब जल से उसकी गोली बना लीजिए। उसको गुलाब जल डालिए कि वो गीला होकर एक गोली का रूप बन जाए। इस पर सिंदूर से सात जगह बिंदी लगा दीजिए, माचिस की तीली से सात जगह। इस गोली थोड़ा सा बड़ी साइज का बनाइए, सात जगह माचिस की तीली से लाल वाले सिंदूर से बिंदी लगा दीजिए। गीला वाला नहीं करना, बस ऐसे सात जगह टीक दीजिए। और फिर अपने उल्टे हाथ से लेफ्ट हैंड में गोली को ऐसे पकड़िए और सात बार वामावर्त एंटी क्लॉकवाइज सर से घुमा लीजिए अपने ऐसे सेवन टाइम्स। घुमाने के दौरान ओम अंग अंगारकाय नमः मंत्र स्क्रीन पे देख लीजिए। ओम अंग अंगारकाय नमः मंगल का मंत्र है। यह सातों बार जब घुमाइए सर से तो बोलिए मन में, और फिर इसे गोली को ले जाकर शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिए। बोलो भोलेनाथ सरकार की जय, न पार्वती पते हर हर महादेव। अब आपके प्रश्न जो आप कमेंट में करने वाले थे उसका उत्तर पहले ही ले लीजिए। किस दिन करना है? जब मर्जी तब। किस समय करना है? जब मर्जी तब। कितनी बार करना है? सात बार। लगातार? हाँ लगातार। छूट जाए तो तो अगली बार फिर से शुरू करिए। अगली बार कब शुरू करें? कल से शुरू कर दीजिए। क्या नहा के ही करना है? हंड्रेड परसेंट नहा के ही करना है। नहीं नहाने का मन हो तो तो ना करिएगा। क्या अपने बेटे के लिए माँ कर सकती है? नहीं कर सकती है। इसके लिए परहेज क्या है? नो नॉनवेज, नो पत्थर, हाथों में पत्थर नहीं और पेट में नॉनवेज नहीं। क्या अंडा भी छोड़ना पड़ेगा? बिल्कुल छोड़ना पड़ेगा। सिर्फ उपाय भर छोड़ना है? नहीं, हमेशा के लिए छोड़ना है। मान लीजिए सात दिन में नहीं कुछ काम बनता है तो फिर कब करें? दो ढाई महीने बाद फिर कर लीजिएगा। कोई और प्रश्न तो नहीं है? <laughs> जो टाइम चुनिएगा करने का वो टाइम चेंजेबल ना हो। मतलब अगर सुबह कर रहे हैं तो सुबह, शाम कर रहे हैं शाम, दोपहर कर रहे हैं दोपहर। क्या पत्नी पति के लिए कर सकती है? हंड्रेड परसेंट कर सकती है।
शर्त वही, अगर पति नॉनवेज खाता हो तो भी पत्नी कर सकती है, कर लीजिएगा। असर बहुत नहीं होगा, लेकिन चलिए देखते हैं, वैसे छुड़वा दें तो ज़्यादा बेहतर है। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस प्रयोग को ज़रूर करेंगे और प्लीज़ आप लोगों से अनुरोध है, हाथ जोड़कर ज़बरदस्त शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोग इसके बारे में पूछ रहे हैं, रील्स पे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, कर्ज के लिए उपाय बताइए, कर्ज के लिए उपाय बताइए। मार्केबल है ये, कोई टोटका नहीं है, ये कोई तंत्र नहीं, दिस इज़ एन एक्सपेरिमेंट जिसे आप करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट गारंटीड लाभ होगा। गारंटीड, रिकॉर्डेड है ये तो वीडियो में, पक्का लाभ। हाँ, एक्सेप्शनली अगर किसी को फायदा नहीं होता है तो वो अपनी कुंडली दिखा ले, क्या पता कुछ दोष बहुत बड़ा हो। थैंक यू सो मच आपकी मोहब्बत के लिए। हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।